कि नमस्कार दोस्तों मैं आपका मनु भार्दवाज फिर हाजी नों एक नई वीडियो के साथ जो आज मैं एक वीडियो लेकर आया हूं वो रेलेटिड है दोस्तों ये लाइट मैक्स ब्रांड का है आज मैं इसी के बारे में आपको बताऊंगा कि ये कि दिखने में कैसा है चलिए चलते हैं और इसे हम बॉक्स को उपन करते हैं ये देखेगा कितना अच्छा और सुंदर बॉक्स है जिसके अंदर ये लेजर हमको दिया गया है ये जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की है और ये जो इसके बिल्ड मैटीरियल है ये एक्राफ्ट अल्यूमिनियम विलॉय की है ये देखेगा ये फोकस हम कर सकते हैं यानि ये अच्छी फोकस के साथ आपको मिलती है बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है स्टील का भी पार्ट कुछ यूज करा गया है ये इस तरीके से हम इसे खोल सकते हैं यानि अधर पार्ट में भी हम इसे डिवाइड कर सकते हैं ये इस टाइम आपका बैटरी पैनल है जहां आप बैटरी इंसर्ट करेंगे बहुत ही अच्छी क्वालिटी है और पर पावर इसकी 5000 मिलीवाट की है फोकस मोड रोटेट फोकस है लाइट रेंज इसकी मिनिममम 5000 से 8000 मिटर्स तक है ये देखेगा ये पूरे बॉक्स में ये वैरियस असेसरी आपको मिलेगी बैटरी इसकी 3.7 वोल्ट जो उसका नंबर है वो 26650 लीथियम आन बैटरी है इस तरीके से इंसर्ट होगी जो उस बहुत बढ़िया है मुझे तो देखने में बहुत अच्छी लगी और आप मैं आपको इसका डेमोंस्ट्रेशन करके दिखाऊंगा ये अनफ स्विच है ये दो मोड में काम करती है बिलिंगिंग मोड और सिंपल मोड ये देखेगा इस तरीके से प्रेस करेंगे तो ये सिंपल मोड में आ जाएगी और ये बिलिंगिंग मोड है और इस ताइम जो आप इसका आउटपूट देख रहे है उसका कलर ब्लू है इसकी सबसे बड़ी कि यह बंडिंग लेजर है और मैं इसका फोकस एजस्ट कर रहा हूं और सामने आप देख पा रहे होंगे कि जो सामने गता रखा है वो जलना स्टार्ट हो गया तो यह बंडिंग लेजर में आती है बहुत ही ज्यादा डेंजरिस भी है इसलिए इसके साथ प्रोटेक्टिव ग यह देखिए यह देखिए मैज स्टिक चल गई है तो यह लेजर इतनी पावरफुल है तभी मैंने इसको 2017 मोस्ट पावरफुल लेजर का नाम दिया है जिसका पावर आपूट 5000 मिलिवाट का है देखा कितना पावरफुल लेजर लाइट है यह डेमोस्टेशन अपने आपक मैं बणिंग लेजर है अब मैं आपको यह स्मॉल पीस जो कार्ट बोड का है मैं इसको जला के दिखाऊंगा यह देखेगा इसके सामने आते ही यह बंट करना स्टार्ट कर रहा है यह जो फ्यूम सूर्तीवी दिखाई दे रही है यह शो कर रही है कि किस तरीके से यह बंट कर रहा है और इसके बीच में ये होल कर देगी लेजर ये देखिए अब आपको पता लगा मोस्ट पारफुल लेजर मैंने क्यू टाइडल दिया इसका इसे जितनी बार में फायर करूंगा उतनी बार ये सामने होल कर देगी बर्निंग एफेक्ट आएगा ये देखेगा मूव करवाता जाओंगा जैसे जैसे मैं मूव करवाओंगा वैसे वैसे बर्निंग एफेक्ट आपको सामने दिखता जाएगा अगर हम लेजर स्पेसिफिकेशन के बारे में दुबारे बात करें तो ब्रांड लाइट मैक्स है आउटपूट पावर 5000 मिलिवाट है फोकस मोड रो का पूरा बॉक्स मैंने यहाँ पर जला दिया है आप इसकी पावर को साफ यहाँ पर देख सकते हैं मैं दुबारे बताना चाहता हूँ 2017 मोस्ट पावरफुल लेजर लाइट वो भी ब्लू इन कलर तो बारे से मैं डेमोंस्टेशन आपको दिखा रहा हूँ यह देखेगा यह इसकी पावर को साफ शो कर रही है यह इतनी अच्छी लेजर लाइट है कि मेरा मन इससे भरता नहीं है मैं आपको बार बार एक्सपेरिमेंट करके दिखा सकता हूँ यह देखेगा मैं ग्लास के अंदर बहुत सारी मैस्टिक रख रखी है और मैं आपको इसे बंड करके दिखाऊंगा यह देखेगा कितनी दूर से सारी मैस्टिक को मैं बारी बारी से बंड करूंगा वाव बहुत बढ़िया है मैं मुझे बहुत अच्छी लगती है और अगर आपको यह अच्छी लग रही है तो फटा फट मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूले लाइक और कमेंट तो जरूर बनता है मेरी इस वीडियो पर और मैं आशा भी करता हूँ कि आप मेरी वीडियो पर जरूर कमेंट करेंगे लाइक करेंगे اور सब्सक्राइब करेंगे यह देखेगा कितने अच्छी तरे किसे बंड कर रहा है कर दोब यह कोई ट्रौय का बाप है अगर साथ में आपको मिलेगा लेजर पॉइंटर साथ में मिलेगा चार्जिंग अडेप्टर जिसका जो इन्पूट है एसी 110 वोल्ट से 240 वोल्ट तक 50 से 60 हर्ट्स पर काम करेगा यह साथ में आपको मिलेगा 5 इमेज लेजर हैट्स और 1 प्रोटेक्टिव ग्लासी और इस लेजर को फंक्शनी मिलाने के लिए मिलेगी आपको रिचार्जेबल DC बैट्री जिसका वोल्ट है 4.2 वोल्ट 600 मिली एंपियर तो दोस्तो मेरा जो यह वीडियो बनाने का मोटिव यह है कि मैं आपको दिखा सकूं कि मोस्ट पारफूल लेजर भी अब अविलेबल है मार्किट के अं कहने का मतलब यह है प्राइस रेंज इसकी वैरी करती है और आप इसे खरीच सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो मैंने आपको लिंक दिया है उसके क्लिक करके तो दोस्तों यह था इंडोर टेस्ट जिसमें मैं आपको बनिंग इफेक्ट दिखाया था अब चलते हैं और हम इसका आउडोर टेस्ट करते हैं चलिए आउडोर टेस्ट करते हैं यह देखेगा यह ब्लू लेजर है कितनी अच्छी लग रही है 5000 मिलिवार्ट की पारफुल लेजर जो आप साथ देख सकते हैं और इसकी रेंज मैं अलड़ी बता चुका हूँ कि यह 5000 मीटर से लेक तो वो 1 kg 250 g है दोस्तो एक इसमें इंपोर्टन बात यह है कि यह लेजर बीम आप कंट्यूनर्स तक रन नहीं करवा सकते हैं क्योंकि अगर आप इसे 3 से 5 मिनट्स से ज्यादा रन करवाते हैं तो इसका जो डायोड है बंढ होने का खतरा है तो इसे कूल कंडिशन में लाने 5000 MW Blue Laser Pointer जो मैंने इस वीडियो के अंदर शो करी है दोस्तो इंतजार ना करें मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मैं नितना यह वीडियो लेकर आता रहता हूं जो आपकी नौलिज को बढ़ा सके और मेरी कोशिश यही है कि मैं आपको sophisticated gadgets दिखा सकूँ और आपकी न दोबारे हाजीर होंगे एक नई वीडियो के साथ तब तो मैं आपसे विदा चाहता हूं ओके बाए झाल